Very good morning friends, आज हम करेंगे सेट नंबर वन जो कि Physical Geography से रिलेटेड है। आज से Physical Geography भी हम स्टार्ट कर रहे हैं। सब टॉपिक रहेगा भूगोल, अर्थ व विषय क्षेत्र। Most important one to twenty question देखने को मिलेंगे। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, किसी न किसी competitive exams में अपेयर हो चुके हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली आपके एग्जाम में भी अपेयर हो सकते हैं। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, स्किप ना कीजिएगा। बीस क्वेश्चन आपके रेडी हो जाएंगे। और यदि आप इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब आप जरूर करें। यहाँ पर हिमाचल प्रदेश कॉम्पिटिटिव जीके कंप्लीट आपको मिलेगी, plus static GK, ancient Indian history, medieval Indian history, polity, art and culture, general science, physical geography, basic science, इस तरह के आपको तमाम टॉपिक्स यहाँ देखने को मिलेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ हैं और आपके एग्जाम में अपेयर हो सकते हैं। स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स आज का फर्स्ट क्वेश्चन। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? ठीक है, who is the father of geography? ठीक है, तो भूगोल का जनक है हिकेटियस। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा, हिकेटियस को भूगोल का जनक कहा जाता है। ओके, आगे मूव करते हैं सेकंड क्वेश्चन। भूगोल को एक अलग अध्ययन शास्त्र के रूप में स्थापित करने का श्रेय निम्न में से किस विद्वान को है? ठीक है, तो भूगोल को एक अलग अध्ययन शास्त्र माना गया, स्थापित किया गया किसके द्वारा? इरेटोस्थनीज। फर्स्ट राइट आंसर हो जाएगा इरेटोस्थनीज, राइट आंसर है यहाँ। ठीक है, आगे मूव करते हैं। भूगोल के लिए ज्योग्राफी का शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो देखिए, भूगोल के लिए ज्योग्राफी का शब्द का जो इस्तेमाल किया गया वो किया गया इरेटोस्थनीज द्वारा ही। ठीक है, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा यहाँ पर आंसर। आगे मूव करते हैं फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन है, ज्योग्राफी के शाब्दिक अर्थ के आधार पर भूगोल की परिभाषा क्या की गई है? ठीक है, तो देखिए जो ज्योग्राफी है शाब्दिक अर्थ के आधार पर भूगोल यानी जो ज्योग्राफी है उसकी डेफिनेशन है, भूगोल वह विज्ञान है जो पृथ्वी के धरातल का अध्ययन करता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। आगे मूव करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन है, भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है, किसने स्टेटमेंट बोली थी और दी थी? ठीक है, तो भूगोल पृथ्वी को केंद्र मानकर अध्ययन करने वाला विज्ञान है, किसने कहा था? तो राइट आंसर है वारेनियस ने। ठीक है, तो वारेनियस राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आगे मूव करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन। भूगोल भूतल का अध्ययन है, किसने कहा था? ठीक है, तो देखिए भूगोल भूतल का अध्ययन है, ये कहा था कांट ने। Right answer option B, Kant. आगे मूव करते हैं, भौगोलिक विचारधाराओं में नव नियतिवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन है? तो देखिए भौगोलिक विचारधाराओं में अगर हम बात करें नव नियतिवाद की, तो इस विचारधारा का प्रवर्तक है Griffith Taylor. Option B right answer हो जाएगा।
आगे मूव करते हैं, वर्तमान भूत की कुंजी है, किसने कहा था? तो देखिए जो वर्तमान है, जो प्रेजेंट है, वो पास्ट की चाबी है, की है, कुंजी है, ये कहा था जेम्स हटन ने। ठीक है, इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट मान के चलिएगा, काफ़ी टाइम क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम्स में। आगे मूव करते हैं नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन है, स्थल रूप संरचना प्रक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है, ये कथन किसका है? तो देखिए स्थल रूप जो है वो संरचना प्रक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है, ये कथन था डब्ल्यू डेविस का। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा डेविस। आगे मूव करते हैं, यदि इतिहास कब का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत करता है तो भूगोल कहाँ का वैज्ञानिक एवं तार्किक अध्ययन है। इंपॉर्टेंट कथन है, कथन को फिर से एक बार आप समझिए। यदि इतिहास हिस्ट्री कब का वैज्ञानिक अध्ययन प्रस्तुत करता है तो भूगोल कहाँ का वैज्ञानिक एवं तार्किक अध्ययन है। एक कथन कहा था कार्ल सावर ने। ठीक है, तो ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा आपका कार्ल सावर। आगे मूव करते हैं, भू आकृति विज्ञान यानी इंग्लिश में इसको बोलते हैं जियोमॉर्फोलॉजी का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो देखिए भू आकृति विज्ञान यानी जियोमॉर्फोलॉजी का जो फादर है वो माना गया पेशेल को। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा पेशेल। आगे मूव करते हैं, इंपॉर्टेंट, रुको और जाओ नियति बात, इंग्लिश में बोलेंगे स्टॉप एंड गो डिटर्मिनिज्म की विचारधारा के प्रतिपादक कौन है? तो देखिए स्टॉप एंड गो जो डिटर्मिनिज्म है, इस विचारधारा के जो प्रतिपादक हैं वो हैं ऑप्शन डी ग्रिफिथ टेलर। ठीक है, राइट हो जाएगा फोर्थ। आगे मूव करते हैं, भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाले विद्वान कौन है? तो देखिए भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाले विद्वान हैं एच एच वेरोज। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बेरोज। आगे मूव करते हैं फोर्टीन क्वेश्चन, गणितीय भूगोल का प्रारंभकर्ता निम्न में से कौन है? देखिए जो मैथमेटिकल ज्योग्राफी है उसके जो फाउंडर हैं, जो प्रारंभ करता है वो है थेल्स। ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा थेल्स। आगे मूव करते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टींथ क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, चूंकि मानव पृथ्वी पर निवास करता है अतः पृथ्वी पर निर्भर है, यह कथन किसका है? देखिए बहुत बहुत ही अच्छी स्टेटमेंट है, चूंकि मानव पृथ्वी पर निवास करता है तो अतः पृथ्वी पर निर्भर है, यह कथन था जीन ब्रून्स का। ठीक है, इंपॉर्टेंट मान के चलिए, इलेक्ट एनवायरमेंटल साइंस में भी ये पूछ लिया जाता है क्वेश्चन।
सिक्सटीन क्वेश्चन चलते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्षेत्रीय भूगोल, इसको बोला जाता है रीजनल ज्योग्राफी का पिता निम्न में से किस भूगोलवेत्ता को कहा जाता है? तो देखिए जो क्षेत्रीय भूगोल है यानी जो रीजनल ज्योग्राफी है उसके फादर हैं Carl Ritter. Option first right हो जाएगा, कार्ल रिटर। आगे मूव करते हैं, मानव भूगोल का संस्थापक किसे कहा जाता है? तो जो ह्यूमन ज्योग्राफी है उसके संस्थापक भी कार्ल रिटर ही हैं। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, कार्ल रिटर। ठीक है, अठारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मानव भूगोल अस्थायी पृथ्वी एवं चंचल मानव के पारस्परिक परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है। स्टेटमेंट किसकी है? देखिए मानव भूगोल अस्थायी पृथ्वी व चंचल मानव के पारस्परिक परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, ये कथन है कू सैंपुल का। राइट आंसर हो जाएगा आपका सैंपुल। ठीक है, आगे मूव करते हैं नाइनटीथ क्वेश्चन, भूगोल को एक अलग अध्ययन शास्त्र के रूप में स्थापित करने का श्रेय किस विद्वान को जाता है? अगेन रिपीट क्वेश्चन है, लेकिन आप इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। भूगोल को एक अलग स्टडी समझा गया, ठीक, फर्स्ट ऑप्शन इरेटोस्थनीज द्वारा। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट इरेटोस्थनीज। ओके, अब चलते हैं लास्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन है, भूगोल के लिए ज्योग्राफी का शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो देखिए who coined the term geography का, इस तरह से क्वेश्चन भी स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछ लिया जाता है। तो राइट आंसर फिर से इरेटोस्थनीज हो जाएगा, option C is the right answer. तो फ्रेंड्स ये थे top one to twenty most important question. First set था इसलिए थोड़े लेंथी क्वेश्चन थे, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन थे, बट इंपॉर्टेंट थे। कोई स्टेटमेंट physical geography में पूछ ली जा सकती है और सभी स्टेटमेंट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा में देखिएगा, आपके बीस क्वेश्चन अच्छे से तैयार हो जाएंगे। प्लस आप चैनल को सब्सक्राइब आप कर लीजिए, कम्पिटिटिव व्यू ऑफ पॉइंट से VSB study circle channel best है आपके लिए। Okay, thank you.